हे गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Comfy Cars में। और आज का जो टॉपिक है वो ये है कि छह ऐसी गाड़ियाँ हैं जो कि ये साल 2023 में भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली हैं। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है टाटा कर्व। ये टाटा की तरफ से आने वाली एक five seater couped shape SUV रहेगी, जिसको एक्स वन प्लेटफॉर्म पर डिज़ाइन किया गया है। ये जो प्लेटफॉर्म है ये बहुत ही ड्यूरेबल है। 12 लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 18 लाख रुपए के अंदर मिल जाने वाला है। बात कर लेते हैं इस कार के लुक्स की, तो सेगमेंट से एकदम यूनिक हटके डिज़ाइन यहाँ पर इस कार को दिया गया है, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है और बहुत ही बढ़िया आपको फिनिशिंग टचेस यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। अगर बात कर लेते हैं कार के इलेक्ट्रिकल्स की, तो आपको बढ़िया इलेक्ट्रिकल्स इस कार में ऑफर कर दिए जाएंगे। इंजन की बात करें तो उसमें आपको एक ही इंजन मिलेगा, जो कि है 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन, जो कि आपको सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में मिलने वाला है। अगर कार के इंटीरियर से बात करें तो बहुत ही प्रीमियम इंटीरियर आपको अंदर मिलेगा। टेन इंच इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिलेगा, वायरलेस चार्जिंग, एडैस सेंसर्स भी आपको इस कार में ऑफर किए जाएंगे, dual zone climate control, three drive modes और टीएफटी ड्राइवर डिस्प्ले आपको यहाँ पर ऑफर कर दिया जाएगा। और आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर अपनी फैमिली के साथ इस गाड़ी में ट्रैवल कर सकते हो। आपको कोई भी कंफर्ट को लेकर प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। अब अगर बात कर लें कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी, तो अक्टूबर 2023 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर टू पर आती है होंडा डब्ल्यू आर वी। ये होंडा की तरफ से आने वाली एक कॉम्पैक्ट फाइव सीटर एसयूवी है, जिसको अमेज के प्लेटफॉर्म पर बनाया गया है। सात लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और उसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन बारह लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो बेहद ही शानदार और उसके जो इलेक्ट्रिकल्स हैं उनकी जो वर्किंग है वो भी आपको यहाँ पर ए वन क्वालिटी की मिल जाती है। देखा जाए तो अब होंडा कंपनी इंडियन मार्केट में एक्टिव हो चुकी है, तो आपको आने वाले टाइम में और भी अच्छी अच्छी गाड़ियाँ भारतीय बाजार में देखने को मिल जाने वाली है। बात कर लेते हैं इस कार के इंजन की, तो उसमें आपको एक ही इंजन मिलेगा जो कि है 1.2 लीटर का आई वी टेक पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 100 बी एच पी की पावर और 135 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाने वाला है। और इस कार में आपको सिर्फ एक ही गियर बॉक्स मिलेगा जो कि है सी वी टी ऑटोमेटिक। बात कर लेते हैं कार के इंटीरियर से, तो डैशबोर्ड की जो फिट एंड फिनिशिंग है वो कार की बहुत ही अच्छी है। सेवन इंच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा, auto AC, wireless charging, drive modes भी आपको मिलेंगे, panoramic sunroof, six airbags, ABS, EBD safety के लिए और लेन चेंजिंग असिस्ट जैसे फीचर्स आपको इस कार में ऑफर कर दिए जाएंगे। और आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस कार में ट्रैवल कर सकते हो। आपको कोई भी प्रॉब्लम कंफर्ट से रिलेटेड इस कार में नहीं आने वाली। अब अगर बात कर लें कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी, तो अगस्त 2023 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर थ्री पर आती है फोक्सवैगन पोलो। हाँ दोस्तों, पोलो भारतीय बाजार में वापसी करने वाली है और इस बार नए टेक्निकल फीचर्स और बहुत ही शानदार लुक्स के साथ ये कार आपको भारतीय बाजार में मिल जाने वाली है बहुत ही कम समय में। अगर बात कर लेते हैं इस कार की प्राइसिंग की, तो इस कार की प्राइसिंग चालू होगी एट लाख रुपीज़ से और इसका जो टॉप मॉडल वो आपको तकरीबन तेरह लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार के लुक्स की बात करें तो ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं किए गए हैं, लेकिन फिर भी आपको जो इलेक्ट्रिकल्स हैं कार में वो एकदम नए से मिलेंगे, जैसे कि हो गए L E D D R Ls, L E D headlights, पीछे एल ई डी टेल लाइट और एल ई डी इंडिकेटर्स आपको ऑफर कर दिए जाएंगे। बाकी मेजरली चेंजेस भी लुक्स में यहाँ पर आप देख सकते हो, बम्पर चेंज और पीछे के डिजाइन में थोड़ा बहुत यहाँ पर चेंज कर दिया गया है। कार के इंजन की बात कर ले तो कार में अभी भी आपको एक ही इंजन मिलेगा जो कि है वन लीटर का पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको बहुत ही शानदार पावर और बहुत ही शानदार टॉर्क ऑफर कर दिया जाएगा। फाइव स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आपको ये वाली कार अवेलेबल होने वाली है। कार के इंटीरियर से बात करें तो कार का इंटीरियर आपको बहुत ही लग्जरी मिल जाएगा। पहले मुकाबले इंफोटेनमेंट सिस्टम का जो टच रिस्पॉन्स है वो भी आपको बहुत शानदार मिलेगा और जो ड्राइवर डिस्प्ले वो भी आपको यहाँ पर टीएफटी में अवेलेबल हो जाने वाला है। आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस कार में ट्रैवल कर सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम कंफर्ट से रिलेटेड इस कार में नहीं आएगी। अब अगर बात कर लें कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो नवंबर 2023 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर फोर पर आती है Hyundai Santa Fe। ये दरअसल दोस्तों एक फाइव सीटर एसयूवी है जो कि आपको बहुत ही स्पेशियस और कंफर्टेबल देखने को मिल जाती है। बात कर लेते हैं इस कार की प्राइसिंग की तो 12 लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल वो आपको तकरीबन 17 लाख रुपए के अंदर मिल जाने वाला है। कार का जो लुक्स है और जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो आपको बहुत ही ऑसम क्वालिटी के मिलते हैं और जो लुक्स है कार का वो तो बहुत ही शानदार लगता है देखने में। बहुत ही ऊंची सी ये कार बनाई गई और अच्छी खासी लंबी है, तो आपको स्पेस को लेकर भी कोई भी प्रॉब्लम इस कार में अंदर नहीं आ जाएगी। बात कर लेते हैं इस कार के इंजन की तो कार में बहुत ही बड़ा इंजन दिया गया है जो कि है टू लीटर का पेट्रोल इंजन। इसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन ऑफर किया जाने वाला है। बात कर लेते हैं कार के इंटीरियर से तो कार का इंटीरियर बहुत ही लग्जरी और प्रीमियम है, आपको एकदम राजा वाली फील आने वाली है। अंदर आपको 360 डिग्री कैमरा मिलेगा, blind spot, dual zone climate control, TFT driver display जिसमें आप कुछ राइडिंग मोड्स को भी सेट कर सकते हो, हेड्स अप डिस्प्ले और वेंटिलेटेड सीट्स मिलेंगी आपको पैनोरामिक सनरूफ के साथ में। बहुत ही बड़ा सनरूफ आपको यहाँ पर ऑफर कर दिया जाने वाला है। अब अगर बात कर लेते हैं कि आप पांच लोग आराम से बैठ सकते हो कि नहीं, तो आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस कार में ट्रैवल कर सकते हो। आपको कंफर्ट को लेकर या फिर लेग रूम या फिर हेड रूम को लेकर कोई भी प्रॉब्लम इस कार में नहीं आने वाली है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो अक्टूबर 2023 में ये कार कंफर्म इंडियन मार्केट में लॉन्च होने वाली है। नंबर फाइव पर आती है टोयोटा कोरोला क्रॉस। ये टोयोटा की तरफ से आने वाली एक फाइव सीटर एसयूवी है जिसको डी एन जी ए प्लेटफॉर्म पर बनाया गया है। ये एक बहुत ही मजबूत प्लेटफॉर्म है। चौदह लाख रुपए से गाड़ी चालू होगी और उसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन इक्कीस लाख रुपए के अंदर मिल जाने वाला है। कार का जो लुक्स है वो बेहद ही शानदार है, एकदम ऊंची सी कार बनाई गई और लेंथ में भी अच्छी खासी लंबी है, तो बहुत ही स्पेशियस और कंफर्टेबल कार है ये। और इसके जो इलेक्ट्रिकल्स की वर्किंग है वो भी यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छी मिल जाती है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक इंजन मिलता है जो कि है 1.8 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 138 bhp की पावर और 172 न्यूटन मीटर का टॉर्क ऑफर कर दिया जाता है। सेवन स्पीड का सीवीटी ट्रांसमिशन आपको यहाँ पर एक ही गियरबॉक्स मिल जाता है। कार के इंटीरियर से बात करें तो कार का इंटीरियर बेहद ही शानदार है। आपको एट इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा, Steering mounted controls, dual zone climate control, six airbags, ABS, EBD safety के लिए, blind spot monitor, engine start stop button और मून रूफ भी आपको इस कार में ऑफर कर दिया जाता है। और आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर अपनी फैमिली के साथ ट्रैवल कर सकते हो, जैसे भी आप ट्रैवल कर रहे हो, और आप बिल्कुल आराम से बैठकर इस कार में बैठकर राइड कर सकते हो। अब अगर बात कर लें कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो सितंबर 2023 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर सिक्स पर आती है फोक्सवैगन अल्टस। ये फोक्सवैगन की बहुत ही प्रीमियम सेवन सीटर एसयूवी है जिसको एम क्यू बी प्लेटफॉर्म पर बनाया गया है। चौदह लाख रुपए से गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल वो आपको तकरीबन बाईस लाख रुपए के अंदर मिल जाने वाला है। कार के लुक्स की बात करें तो सिंपल सा ही लुक्स यहाँ पर ऑफर किया गया है, लेकिन देखने में ये कार बहुत ही खूबसूरत लगती है और इसके जो इलेक्ट्रिकल्स की वर्किंग है वो भी यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छी मिल जाती है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक ही इंजन मिलेगा जो कि है 1.8 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन और इसमें आपको 8 स्पीड का ऑटोमेटिक गियर बॉक्स अवेलेबल हो जाने वाला है। कार के इंटीरियर से बात करें तो कार का इंटीरियर बेहद ही लग्जरी है। आपको 12 इंच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा, voice control, 360 camera, dual zone climate control, auto AC, wireless phone charging, ventilated front seats और ड्राइवर के लिए eight way power adjustable seat आपको मिल जाती है। और जो ड्राइवर का डिस्प्ले वो आपको पूरा ही टीएफटी में अवेलेबल किया जाता है। बाकी दोस्तों आप सात लोग आराम से कंफर्टेबल बैठकर इस कार में ट्रैवल कर सकते हो क्योंकि ये कार बहुत ही लंबी और स्पेशियस है, तो कंफर्ट को लेकर कोई भी प्रॉब्लम आपको इस कार में नहीं आने वाली है। अब अगर बात कर लें कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो सितंबर 2023 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके बताओ कि आप इन छह कार्स में से कौन सी कार को लेना पसंद करोगे या फिर आप किसका बेसब्री से इंतजार कर रहे हो। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.